नमस्कार, आप देख रहे हैं Tv24 Network. मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज मशहूर comedian और एक्टर राजू श्रीवास्तव का दिल्ली एम्स में निधन हो गया है। अ, इसी सिलसिले में आज हमारे साथ मौजूद हैं arshad khan जी, जिन्होंने अ, राजू श्रीवास्तव के साथ काम किया है। आज हम उनसे जानेंगे उनके साथ बिताए उन लम्हों के बारे में। तो सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत करना चाहूँगी अपने चैनल पे।
बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझे यहाँ पर बुलाया।
अ, सर, आप राजू श्रीवास्तव के साथ काम किए हैं, उस लम्हों के बारे में कुछ बताइए।
राजू श्रीवास्तव जी हमारे बहुत सीनियर आर्टिस्ट थे और अगर कहा जाए तो मैंने राजू जी को देखकर ही comedy स्टार्ट करी, सीखा। comedy मैं पहले से करता था, लेकिन राजू जी को देखकर मुझे बहुत सारी चीज़ें मिली। कई सारे मंच पर लोग मुझे देखकर जब मैं परफॉर्म करता था तो लोग कहते थे, यार तुम्हारे अंदर राजू श्रीवास्तव की झलक आती है। तो हालांकि ये लोगों का प्यार है, लेकिन राजू भाई राजू भाई थे और उनके साथ तमाम सारे स्टेज हमने साझा किए। अभी हाल ही में उनके साथ मैंने लास्ट टाइम लखनऊ के आईजीपी में एक परफॉर्मेंस दी थी, जिसमें मैं और वो बड़ा ऐसे ऐसे सवाल उन्होंने किए कि बड़ा मज़ा आया ऑडियंस को। हम दोनों लोग स्केट कर रहे थे और राजू भाई से बड़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलती थी। जब वो मिलते थे, जब कुछ नया बताते थे कि ऐसा क्या ऐसा चल रहा है, ऐसा क्या चल रहा है, आजकल क्या करना चाहिए, तो हमसे बातचीत करते थे, डिस्कस करते थे। तो लोकल जो लखनऊ में जो चीज़ें चल रही हैं, यूपी में जो चीज़ें चल रही हैं, तो उस बारे में उनसे बहुत सारी बातें हमसे होती रहती थी राजू भाई से।
अ, ऐसा कोई मोमेंट जो सबसे आपके हिसाब से यादगार रहा हो उनके साथ?
यादगार मोमेंट की मैं आपको बात बताऊं, ऐसी बहुत सारी घटनाएं हैं कि आज से ऑलमोस्ट 20 से 25 साल पुरानी बात होगी। लखनऊ से 50 किलोमीटर दूर देवा मेला लगता है, वहाँ पर राजू भाई का एक शो होता था हमेशा। comedian राजू श्रीवास्तव वहाँ पे आया करते थे और हम सब लोग उनके बड़े फ़ैन थे। तो मैंने मुझे पता चला कि राजू भाई का परफॉर्मेंस वहाँ पर होने वाला है, तो बड़ा मन उचाट था कि किसी बातों को लेकर थोड़ी सी टेंशन थी मेरे अंदर। तो मैंने कहा कि चलो राजू भाई को सुनते हैं आज थोड़ा। तो मैं यहाँ से रात में निकला शो के लिए और वहाँ जब पहुँचा तो वहाँ राजू भाई के नाम से इतनी भीड़ के अंदर जाने को नहीं मिल रहा है कि हर तरफ बड़ी धक्का मुक्की चल रही, बड़ी मुश्किल से कैसे ना कैसे करके मुझे अंदर एंट्री मिली। मैं पहुँचा तो राजू भाई बैक स्टेज थे ग्रीन रूम में। तो उससे पहले भी कई बार राजू भाई से हमारा सामना हो चुका था। तो जैसे ही राजू भाई ने देखा, देख के मुझे मेरे नाम से उन्होंने बुलाया। तो मुझे बड़ी हैरत हुई कि मैं ये सोच रहा था कि मुझे पहचानेंगे कि नहीं पहचानेंगे। जब उन्होंने मुझे नाम से बुलाया कि अरे अरशद आ जाओ, तो अरे मैं जब पहुंचा तो मैं खुद अपने आप को राजू श्रीवास्तव समझ रहा था कि मुझे इतनी बड़ी शख्सियत ने ऐसा करके बुलाया। फिर मैं अंदर जब पहुंचा तो फिर बैठा रहा उनके साथ बैक स्टेज, मैंने उनका परफॉर्मेंस देखा। आप यकीन मानिए, जो कभी नहीं हंसता था राजू भाई ने उसको हंसाया। उनके अंदर वो काबिलियत थी, मगर उनका इस तरह से चले जाना ये मतलब हज़म नहीं हो रही है बात, अभी तक यकीन नहीं हो पा रहा है कि राजू श्रीवास्तव जैसी शख्सियत जो इतनी जल्दी और इतनी कम एज में, I think अट्ठावन साल की एज थी उनकी, और कुछ नहीं था। यहाँ पे तो काम करने का उनका सिलसिला शुरू हुआ था, अभी तो वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे पता नहीं क्या क्या करने वाले थे, मगर हम सब हज़म नहीं कर पा रहे हैं इस बात को।
राजू श्रीवास्तव की कोई ऐसी बात जो जनता को ना पता हो, दर्शकों को ना पता हो और जो आप बताना चाहते हैं?
राजू भाई जितना स्टेज पे जो करते थे वो तो करते थे, लेकिन बैक स्टेज जब वो हम लोगों को आपस में हंसाते थे, अभी मैं कैमरा के सामने नहीं बोल सकता, कुछ ऐसी बातें वो कर जाते थे कि मतलब हम लोग पेट पकड़ पकड़ के हंसते थे। जो हमारे साथ के आर्टिस्ट रहते थे, चाहे वो म्यूज़िकल बैंड के आर्टिस्ट हों, चाहे फीमेल एंकर हो, शो को होस्ट करने वाले लोग हों, को आर्टिस्ट हों उनके, राजू भाई बैठे बैठे अचानक से कुछ मतलब उनका एक बड़ा अजीब स्टाइल था, अबे लौंडे क्या कर रहा है, ऐसे करके जब वो बुलाते थे तो बड़ा बड़ा मज़ा आता था कि मतलब यार ये आदमी मतलब कैमरे के सामने ऐसा है, स्टेज पे ऑडियंस के सामने ऐसा, बैक स्टेज मतलब मज़ा आ जाता था। एक बार मुझे याद है कि लखनऊ के पिकैडली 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 होटल है जो लखनऊ में, वहाँ पर एक शो चल रहा था, तो राजू भाई अपना एक आइटम परफॉर्म कर रहे थे, मैं वहाँ पे एंकर की भूमिका निभा रहा था। तो मैंने राजू भाई को प्रेजेंट किया। उसके बाद क्या हुआ कि टेरेस पे प्रोग्राम था, तो किसी मेरे ख्याल न्यूज़ चैनल के लिए ही हम लोग कर रहे थे। तो अचानक से क्या हुआ, राजू भाई एक परफॉर्मेंस दे रहे थे। परफॉर्मेंस देते देते क्या हुआ कि बाहर रोड से एक सडनली एक बारात निकल रही थी, तो बैंड बाजा बड़ी आवाज़ें आ रही थी, उसमें आतिशबाजी हो रही थी बहुत। तो राजू भाई कुछ देर के लिए रुक गए रुक गए और जैसे ही वो स्टार्ट करने लगे तो फिर किसी ने आतिशबाजी, तो वो डिस्टर्ब होते, कंसंट्रेशन ब्रेक हो रहा था उनका, अचानक से वो घबरा रहे थे। उसके बाद उन्होंने जो आइटम कर रहे थे उसको तो उन्होंने छोड़ दिया, वो बाहर जो बारात जा रही थी उस बारात को लेके जो उन्होंने चीज़ें सुनाई हैं, तो फिर हम लोग कह रहे थे राजू भाई वो छोड़िए यही सुनाते रहिए। तो मतलब वो अल्टीमेट आर्टिस्ट, मतलब उनके बारे में कुछ कहा जाए ये सूरज को दिखा, दिया दिखाने जैसी बात होगी। ज़बरदस्त एकदम मज़ेदार आर्टिस्ट थे। और कई बार जो है जो अपने कनपुरिया अंदाज में मतलब करते थे, उनका गजोधर तो आपने देखा ही, सबने देखा है, लेकिन वो जब कनपुरिया स्टाइल में जब बातचीत करते थे, का बे कैसन हवा, तो मतलब ये भोजपुरी अवधी ये सब उनके टोन में जब आते थे, जैसे कोई बच्चा सामने खेल रहा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, तो अचानक से वो ऐसा डायलॉग ऐसा जुमला बोल देते थे कि मतलब ये लाखों रुपए का सामान किसका खुला पड़ा हुआ है, ऐसे बोल देते थे। अब ये अचानक एक बार की बात है, मुझे जैसे फीमेल आर्टिस्ट बैठी हुई है तो वो अकेले बैठी हुई है, तो वो हम लोगों से बोल देते थे कि बताइए सब लोग अपने अपने काम में बिजी हैं, लाखों का सामान खुला पड़ा है। तो हम लोग हंसते थे कि राजू भाई यार ऐसे ये बैक स्टेज होता था हम लोगों के, वो हंसी मजाक करते थे, सबको बराबर से आशीर्वाद देना, सबसे मिलना, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो।
डिफरेंट आर्टिस्ट, मैं उनका बहुत फ़ैन रहा हूँ। और आप यकीन मानिए जब टिकट शो हुआ करते थे तो मैं पैसे कलेक्ट करता था और कलेक्ट करके राजू भाई के शो का टिकट लेता था। जब कभी आप स्टेज पे परफॉर्मेंस देखेंगी तो कहीं ना कहीं झलक आ ही जाती है उनकी उनकी चीज़ें, उनके आइटम मुझे ज़बानी याद थे। फिर कुछ मैंने अपना जोड़ा, कुछ ऐसे किया और सीखा। मैं दो ही तीन इंडस्ट्री में आर्टिस्ट हैं जिनको मैं बहुत मानता हूँ, उसमें राजू भाई भी एक हैं। हालांकि सभी इंडस्ट्री में अच्छा कर रहे हैं, comedy इंडस्ट्री में जितने भी लोग हैं सब अपना अपना कर रहे हैं, लेकिन राजू भाई जैसा कोई नहीं। राजू श्रीवास्तव एक थे बस, दूसरा अब आना बड़ा मुश्किल है और ये हम हज़म नहीं कर पा रहे हैं कि राजू भाई हमारे बीच नहीं रहे और कई दिन तक ऐसा हम लोग महसूस करते रहेंगे।
अ, आपने उनके साथ लास्ट टाइम कब काम किया था या फिर कब मुलाकात हुई थी?
मैंने बताया ना, लास्ट टाइम में आईजीपी में हम लोग एक शो कर रहे थे तो राजू भाई और कई सारे और स्टार थे, वो सारे लोग वहाँ पे आए थे। तो वहाँ पे भी मैं एज ए एंकर था शो पे। तो मैं जब वो शो होस्ट कर रहा था तो राजू भाई स्टेज पे खड़े थे, उन्होंने मुझे अवार्ड भी दिया था, उनके हाथों मुझे अवार्ड भी मिला था। कई सारे स्टेज पे उन्होंने मुझे सम्मानित किया। तो मुझे बड़ा फ़ख्र होता था कि चलो राजू श्रीवास्तव के हाथों मुझे अवार्ड मिला है, तो बड़ा अच्छा लगता था। तो लास्ट टाइम उन्होंने मेरे से बोला था कि ऐसे स्टेज पे लाइन से बात कर रहे हैं, सब लोग अपनी अपनी बात चल रही है। अच्छा, वो एक साथ कई लोगों को डील कर लेती, ये बड़ी अच्छी आदत थी। मतलब जैसे स्टेज पे वो खड़े हैं तो आ, लोग अचानक से आते थे तो एकदम से बोलते थे और कैसे, बढ़िया, फर्स्ट क्लास, अच्छा, मतलब उनके हाथ चला करते थे सब तरफ, सारे लोग, मतलब कोई उनसे नाराज़ नहीं होता था। हर आदमी सोचता था कि राजू भाई मतलब हमारे बिल्कुल ख़ास हैं। तो मेरे से ऐसे बात करते करते स्टेज के ऊपर हम बोल रहे थे तो हमसे बोले कि आ, कल अगर फ्री हो तो ऑफिस आओ। तो मैंने मेरे को बोला, तो फिर मैं टाइम निकाल के राजू भाई के ऑफिस गया, अंदर मीटिंग वगैरह चल रही थी। राजू भाई को किसी ने बताया कि वो आए हैं अरशद आपसे मिले, तो मैं पहुंचा अंदर, बिठाला, बहुत गले वाले लगाया, सम्मान किया, मुझसे पूछा और कैसा है, कोविड के बाद कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है, शो चल रहे हैं, चल नहीं चल रहे हैं। तो ये सब बड़ी सारी चीज़ें उनके अंदर थी। तो लास्ट मेरी मुलाकात राजू भाई से वहीं पर हुई थी, वहीं उनसे मेरी मुलाकात हुई।
अ, अभी आपका कोई प्रोजेक्ट जिस पे आपका काम चल रहा हो?
अभी प्रोजेक्ट में comedy तो नहीं, हाँ एक फ़िल्म मैं कर रहा हूँ, एक बहुत अच्छी फ़िल्म है, नाम है विरक्त, जिसकी डबिंग चल रही है और वो फ़िल्म आने वाली है। और काश राजू भाई होते और देखते आ, मेरी ये फ़िल्म, मुझे आशीर्वाद मिलता। तो मेरा भी प्रोजेक्ट ये चल रहा है। बाकी लाइव शोज़ में मैं बिज़ी हूँ। स्टैंड अप comedy ऑलमोस्ट मैं इक्कीस से बाईस साल से कर रहा हूँ और मेरे कई सारे इंटरव्यूज़ अगर पेपर की कटिंग्स मेरे पास हैं, अगर आप उसमें देखेंगे तो लास्ट में मैंने राजू श्रीवास्तव का ही नाम मैं लेता था कि आप अपने प्रेरणा स्रोत किसको मानते हैं, तो दो ही तीन नाम थे जिसमें एक राजू भाई भी थे जो मैं मानता था। तो अभी लास्ट प्रोजेक्ट मेरे यही चल रहे हैं और एक बात चल रही है एक और comedy शो की जो लाइव होना है जगह जगह, तो अभी वो बात चल रही है, अभी वो कंप्लीट नहीं है। जब वो होगा तो आपके सामने ज़रूर आएगा और आपको मैं ज़रूर बताऊँगा।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो ये थे arshad khan जी, जिन्होंने राजू श्रीवास्तव के साथ काम किया था और इन्होंने अपने और उनके बिताए लम्हों के बारे में बताया। तमाम ऐसे ही खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए TV24।